नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज जरात्री के 12 बचेशी आपकी राशी में चले माँ भवानी अब आने वाली 365 दिनों तक आप शबी की जुनकाल में माँ भवानी का किरपा रहने वाले ही जिये दोस्तों और आने वाली 365 दिनों तक आ बड़ी घटना होने वाली है दोस्तों शुनकर आप बिलभुल ही डंग रह जाएंगे जिए दोस्तों यू तो आपकी जुनकाल में आने वाले 3005 शट दिनों तक अन्यक परकार की घठनाय होने वाली है लेकिन दोसों हम आपको आज लो में छे पड़े एशे घठनाओं के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आपकी जुनकाल के लिए इतहाशिक बदला होगा एक परकार शक ये कहें ये आपके कि अश्रियत को आप जानेंगे तो दोस्तों आपके आंखें नम हो जाएंगी खुशी के आशु छलगाएंगे और आप इन्हें रोग भी नहीं पाएंगे क्यों दोस्तों कुछ बातें अशी हैं कुछ घबरी ऐसी है जो कि आपके आँखों में आशु तो लाही देंगे और दोस्तों जुमनकाल में कहीं न कहीं आपको अश्रवलता का मुह भी देखना पर शकता है जी दोस्तों इसलिए आज की इस वीडियो को आप बिलकुल ही मिशना करें और इन्हें शुरू से लेकर अंतर तक बिलकुल ही ध्यान शु देखिएगा कि दोस्तों आज की इस वीड कार होने वाले ही जिनकी कल्पना आपने कभी शपने में भी की नहीं थी जे दोस्तों और आपने सोच भी नहीं शकती कि दोस्तों इश्वर को कोई समझ नहीं शकता कि वह कब किसको क्या दे दे जब देते हैं तो दोस्तों बश लोग आज से चकित हो जाते ही और जो जलने वाले होते हैं तो उनके हो सी उड़ जाते ही पर दोस्तों कुछ ऐसे ही चमतकारी घटना है अब आपकी जुनकाल में होने वाले हैं जी दोसों आप शबी को बता दी कि नवरात्री का जो पावंतेवार है यह माभवानी का शब्षेविश्ष महत होता है और दोस्तों उनमें म वक्तों के जुनकाल में चमतकार ना करें दोस्तों इशा हो ही नहीं शकता और दोस्तों आज रात्री के बारा बज़ेश आप शबी के जुनकाल में माभवानी परवेश्ष करने वाली है और आप शबी के जुनकाल में आपके शोचे हुए शपने को पूरा करने वाली है ज दोसों आप शवी के जुनकाल से जुड़ी है कौन-कौन शे बड़ी खुशकवरी मिलेंगी किन-किन चित्रों को लेकर आपको शावधन नहीं होगा और कौन-कौन शे बड़े कारे जो यश में आपके पूरी होकर रहेंगे इन्हें शवी की विस्तरती जानकार देंगे जो क कि मा भौनें जरूर लखेगा मतब भवानी का शिमश्राब आप शवी को प्राप्त होगा जो नकाल में खुशियों की किलकारी गुंज़ेगी कभी दुख दस तक नहीं देगा जी दोसों तो दोस्टों जरूर लखेगा और यदि आप श्लैल पर शेप कर रहें साति बैल पिचार शे दोस्टों मा भुवानी का एक षच्चा भक्त अपने जुनकाल में बहुत ही निराश और हथा शोचोके थे उन्हें अपने जुनकाल से आकिर आगे केशे बड़े क्यों उनके जुनकाल में इतने दुक चनलते रहते हैं और दोस्टों यहाँ शोच कर वा अपने म प्रातना करने लगे कि हे मां हे माभवानी आकिर हमारे जुनकाल में इतने दुख क्यों है अगर इश्वर सचिता नंद है जो खुद सत्चीत और आनन्द शे बना है तो शुर्चार में इतना दुख क्यों है क्या यहां शिर्प शुक ही शुक नहीं हो शकता यही शवाल हुआ माभवानी से पूझते ही। मा भवानी उन्हें कुछ कहने शी पहले उन्हें शमझाने के लिए नदी के उश्पार जाने के लिए कहता है और उनके हाथों में नाव के एकी पतवार को देता है और वह नाव पर बेट जाता है और जब वह एकी पतवार से नाव को बढ़ाता है तो वह नाव आगे नहीं ब जाता हूं कि जिस परकार एक पतवार शे नाव आगे नहीं पढ़ता उशी परकार जिवनकाल में शुक और दुख जीवन के दो पतवार हैं अगर शुक ही शुक हो तो जीवन का नाव आगे नहीं पढ़ता दोनों बारी बारी शे चलानी पढ़ती है तभी किनारे पहुंचो बिना या शमझे कि शुक दुख का ही एक रूप है शुक हो या दुख दोनों को एक शमाश देखें ये दोनों लहरे हैं आती है और जाती है आप अनन्द में रहेंगे या बाशुन कर उनके भक्त को जिवन का ग्यान हो गया और वहां खुसी से जूम उठे तो दोसों मा भव जिशी आने वाले 365 दिनों तक माभवानी आपकी राश्य पर जाने वाले हैं तो दोस्तों आपको कौन-कौन शी बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है कौन-कौन शी बड़ी विश्यज बातों के श्में आपको ध्यान रखना होगा आपका लव-लाइप स्वास्त केरियर और बहुत यदा वश्यक है तो आई दोस्तों बात करते हीं दोस्तों यश्मे लोगों की परवाह न करके अपनी योगता अनुशार मन मुताबित कारियों पर ध्यान के दिल रखें आपको अवश्य कोई कुपलाब्दी आश्य होंगी शमाजिक दायरा बढ़ेगा ततारों की पेमेंट वगेरा आने शिया आपको रहात मश्योंगी दोस्तों यश्मे शाधानी के गरबात करें तो कभी-कभी एगो और अतिया अत्मिश्वास आपको अपने लक्ष से यश्मे भटका शकता है दोस्तों इसलिए अपने मन को जो है श्मित रखना आपके लिए यश्मय होगा दूसवर किसी भी परकार का नेतले लेने में यश्मः दिक्कद अगर आरहे है तो दोस्तों घर के वरिष्ट वेक्तियों की शलालें यह आपके लिए आउश्मः होंगी दोस्तों इससे आपको को sièश्मय आपके लिजिए से लोंगे मितनों दोरा आपके शाध मन मऱ से लिटाब को दूर करने की को शिच की जाएगी दोस्तों अपने एंकार को दूर रखकर करिबी व्यक्ति को माहप करना आपको यशंञेखना होगा दोस्तों परिवार और काम दोनों जगह परगति प्राप्त होंगी श्वास्मे में विएश्मि सुधार देखने के वजशी आपका उत्साह यश्में बढ़ेगा काम के बारे में कुछ नया करने की युजना भी यश्में बन सकती है इसको प्राण दोस्तों यश्में आपके लिए जुसे में होंगी दोस्तों कुछ विशेस कारी शमदी युजनाएं यश्में क्रियानित ह होंगी दोस्तों घर के रकरकाव शमदी कारियों में भी शमय यश्में वधित होगा दोस्तों के दुग दर्द और तकलीफ में उनकी शाहता करना तथा आपका शकारत्मग वेवार समाज में आपकी छवी को और अधिक यश्में निखा रहेगा इसको प्राण दोस्तों सम्मधित लोन लेने का प्रोग्रेम बना रहे हैं तो दोस्तों यह श्मय इन्हें अस्तगित रखें यह आपके लिए वैतर होंगे इसको प्रांद दोस्तों यह श्मय आपके लिए श्मय होंगे आपके देंचरा के लिए श्मय होंगे दोस्तों कई शारी बातों के बारे में निरले लेने का शमय यसमी आ गया है जिसकी वज़श्य मन में बेचेनी साथ को महसूस भी होगा दोस्तों कुछ बातों को पीछे छोड़ कर ही आप आगे बढ़ सकते हैं इसे दोस्तों यसमी पुराणी बातों में अधिक ना उलजें आपके दोवरा मिला शयोग मित्र के लिए अधिक माइन रखेगा मन में बढ़ रही बेचेनी और गुष्य को शांत करने के लिए शांत समंदी वयाम यसमी जरूर करते रहें यह आपके लिए बहतर होंगे इसके परां दोस्तों यसमी आपसे अपने कारी को जितनी अधिक प्रिश्रम से करेंगे उनके ही अनुरूप आपको उचित परिणा भी यसमी हासिल होगा दोस्तों यूआ वर्ग अपने किसी दियुदा को दूर होने से राध भी मेसुच करेंगे और दोस्तों भाई शमी फैसला लेने में भी यसमी आपके अंदर आत्मी शुआस और हिम्मत बढ़ेगी शाथी दोस्तों यसमी किसी ने दिखी शम्मद को लेकर आपके अंदर शक वा फिर एवहम जैसे इस्तिती उत्पन हो शकती है और दोस्तों इसकी वज़ा से शम्मद भी खराब हो सकते हैं बैतर होगा कि इसकी वज़ा से आप शम्मद को खराब नहों होने दे और नकारत्मक बातों को अपने दिमाग में जो है उपजने ही ना दे यह आपके लिए बैतर होगी इसको पराण दोस्तों याश्मय आपके लिए जिम्होंगी दोस्तों काम मन चाहे वक्त पर ना पूरा होने चाहे वज़े से आपके उपर तनाव भी बना रहेगा लेकिन दोस्तों काम पूरा करने के लिए अपने परितने आप करते रहें आपको अपनी निरले शमता को बढ़ाने का प्रयाश करना चाहिए याश में आपके लिए मारदर्शर कोई ना होने के वज़शी अकेला पन आपको महसूस हो सकता है फिर भी दोस्तों प्रस्तिती में बदलाओ अपनी भावनों को काबू में करके किया जाश सकता है तो दोस्तों इन पर आप ध्यान दें इसको बढ़ान दोस्तों याश में आपके लिए समय होंगे आपके दिंचरा के लिए समय होंगे प्रस्तिती पुरूंता आपके पक्ष में ही है सिर्फ कोई भी निगले लेने से पहले उस पर अच्छी तरह विचार विमस करने की जुरत होंगी दोस्तों धार्मिक तथा त्यात्मिक छेतर में भी आपकी यश्मय आस्था बढ़ेगी तथा आपकी जीवन शेली में भी शकारत्मक परविरतन यश्मय आएंगे इसके प्रादि दोस्तों यश्मय आप किसी व्यक्तिकत जीवन से जुड़ी किसी भी कारग में रिक्ष ना लें ये आपके लिए बैतर होंगे क्योंको दोस्तों बहुत बड़े नुक्षान होने की आश्मका यश्मय लग रही है इसे परति दूस्तों, करके बुजरों के मान शमान में भी किसी प्रकार की कमी नो करें क्योंके दूस्तों उनकी नराज़्की घर के वातारून में उदासी ला सकता है तो दूस्तों इन पर भी आप ध्यान दे ये आपके लिवे थ Comics लोगोगे दोस्तों खिशीवी विशाई में निकले ना होने के उज़शे एक जगा अटके रहने की समोने आपके इंदर पैदा हो रही है दोस्तों यदि आप परिस्तिती में बदलाव चाहते हैं तो दोस्तों आपके विचारों में भी बदलाव आपको करना जाहिए हर चीज पर नियंतरन करने की आपकी जो कोशिस है यश्मी आपको तकलीब दे रही है दोस्तों केवल अपने लक्षें को ध्यान में रखते हुए काम करते रहें लक्ष किस मार्क से प्राप्त होगा इस बात का अधिक तनाव खुद के उपर ना बनाए यसको बराद दोस्तों यश्मी और आपकी केरियर को लेकर बात करें थो दोस्तों मार्केटिंग came दी सब्मक्राई को अधिक संब्री इस तक रहें दोस्तों इसकी प्रांध आपके वायवशाहिक लिए जी समय होंगे दोस्तों कारेवारी विस्तार शम्मदी ओजनाएं बनेंगी पर उन पर निविश करने शी पहले सबही पहलुवों पर आपको विचार करना अत्य आउश्चो होगा दोस्तों किश्य के साथ पार्टनर्शिप में काम करने के लिए जो समय होगे अत्ति उत्तम शमय होगे कोई भी ओफिशल यात्रा भी या शमय हो सकते हैं इसको बांद दोस्तों ये में आपके कारिक चित के लिए हुगे। नोकरी पेशा व्यक्ति जो है अपने कार्यों को पूरी निष्ठाशी करें क्योंकि दोस्तों प्रणुति के अफ्षर यस्मई बन रहे हैं इसको प्राम दोस्तों यस्में आपके लव लाइप के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपके प्रेम जीवन के लिए जीशन में dir Hello t mission के श्वास सम्वन होंगे तोस्तों तोड़ीक्य प्रेशाणी रिशक्ति है दूसों उनका श्यूक्र प्रिशान्यों का भी हल करेगा इसको प्राइब करें अगर आपके स्वास्त को लिए बात करें तो दोस्तों याश्मे शारीक और महाश्षी के ठकान रहेगी और दोस्तों इसलिए कुछ प्रवाइब दोस्तों अपके स्वास्त के लिए बहतर होंगी कभी-कभी नकार्तमक विचारों के उठने शे तनाव रहेगा जिसका अफ़र आपकी सारे चंता पर भी पढ़ सकता है दोस्तों अपको योगा और मेट्रेशन पर जरूर ध्यान दें यह आपके स्वास्त के रखने की आपको हवश्चता होंगी इसको प्रांधि दोस्तों यह मैं आपके स्वास्त के लिए से लोंगे दोस्तों जोड़ों में दर्द जिसी समस्चया बढ़ सकती है यह समय अपना उच्छी ध्यान रखना आपके आवश्चा होगा लगवाही ना परतें यह आपके स् झाल झाल झाल